हेलो दोस्तों, स्वागत है आप लोगों का हमारे यूट्यूब चैनल Mahan Sir में। और दोस्तों आज हम पढ़ेंगे राजकोषीय नीति, जिसको हम Fiscal Policy बोलते हैं। और ये टॉपिक बहुत ही कॉम्प्लिकेटेड टॉपिक है। ये टॉपिक मुझे तो कभी समझ में ही नहीं आता था कि इसको कैसे याद रखूं, कैसे इसको मैं सही से इसको समझ पाऊं। लेकिन आज आप लोगों के लिए मैं जिस तरीके से पेश करने वाला हूं वो तरीका एकदम डिफरेंट है। आपको सारी चीज़ें समझ में आएंगी, लेकिन उसके लिए आपको क्या है, बड़े ही धैर्य के साथ, बड़े ही सेंसिटिव तरीके से चीज़ों को सुनना पड़ेगा, क्योंकि ये अपने आप में बहुत कॉम्प्लिकेटेड टॉपिक है। इसको समझना बहुत मुश्किल हो जाता है। अगर आप ये नहीं समझेंगे ना तो आप बजट को नहीं समझ पाएंगे कि बजट कैसे बनता है, क्योंकि बजट में जो पूरी प्रक्रिया यूज होने वाली है वो इस राजकोषीय नीति की ही यूज होने वाली है। इसलिए इसको बहुत बहुत आप आसानी से समझिएगा। आपको करना क्या है, जो भी मैं बताऊं उस पर बहुत ही फोकस से आपको क्या है सुनना है। और इससे पहले मैं आपको बता देता हूं कि हमारी भारतीय जो आपका क्या है भारतीय इतिहास है उसकी क्लासें कंप्लीट हैं, जैसे कि संपूर्ण भारतीय इतिहास की, उसके बाद इसकी मैराथन क्लास भी, जैसे कि कंप्लीट एंशिएंट हिस्ट्री संपूर्ण प्राचीन इतिहास की मैराथन क्लास बनी हुई है। संपूर्ण मध्यकालीन इतिहास की भी प्राचीन मतलब मैराथन क्लास बनी हुई है। उसके बाद दो क्लासें आधुनिक इतिहास पे बनाई हैं मैराथन की, तो ये आप ज़रूर देखिए जाके। और इसकी टॉपिक वाइज क्लासें भी इकहत्तर बनी हुई हैं। और हम कल से एक स्टार्ट कर रहे हैं इसका फास्ट रिवीजन, मात्र थर्टी क्लासों में हर एक चीज़ का बहुत गजब रिवीजन करेंगे। और ये संपूर्ण भारतीय भूगोल, इसको तो ज़रूर देखिए जाके, बहुत ज़बरदस्त क्लासें हैं। ये सारी क्लासें बहुत अच्छी हैं। और इसके बाद हमने वर्ल्ड ज्योग्राफी की भी क्लास बना दी है, इसको भी देखें जाके। और इंडियन पॉलिटी एकदम धमाका क्लास है, ज़रूर देखें जाके, बहुत गजब की क्लास है। अब हम आते हैं अपनी राजकोषीय नीति पे। तो देखिए राजकोषीय नीति ये क्या होती है, जैसे हमने पढ़ा था ना, हमने मॉनेटरी पॉलिसी आपको पढ़ाई थी। जब हमने आरबीआई के बारे में पढ़ाया था तो उससे पहले हमने मॉनेटरी पॉलिसी भी, उससे पहले ये बाद में मैंने पढ़ाया था फिलहाल मॉनेटरी पॉलिसी को। जिस तरह आरबीआई पैसे को कंट्रोल करने के लिए, मुद्रा स्फीति पे नियंत्रण करने के लिए आरबीआई एक नीति बनाती है, मॉनेटरी पॉलिसी, वैसे ही राजकोषीय नीति गवर्नमेंट बनाती है, सरकार बनाती है। ये अपने राजस्व को कंट्रोल में करने के लिए, ये अपने फंड को कंट्रोल में करने के लिए, ये अपने पास जो पैसा आता है ना, उसके पास जो उसके पास जो निधियां हैं ना, उनको संचित कैसे किया जाए, उनमें कैसे इजाफा किया जाए, कैसे उनका व्यय करना है, कैसे उनमें आय करना है, ये सारा कुछ इसमें होता है। सरकार अपनी आय और खर्च को मेंटेन करने के लिए ये नीति बनाती है। तो हम पढ़ते हैं, ये तो एक थंबनेल है, आगे बढ़ते हैं, हम यहाँ से पढ़ते हैं। देखिए यहाँ से पढ़ेंगे। और मैं बता देता हूँ, ये जो दो स्लाइडें हैं ना, एक ये स्लाइड ये जो आपको दिख रही है, एक तो आपकी ये जो आपको दिख रही है ये वाली स्लाइड, और दूसरी आपकी ये स्लाइड। अगर ये दोनों आपने समझ ली ना, ये स्लाइड और आपकी ये स्लाइड अगर आप समझ गए तो समझो पूरा आपको समझ आ जाएगा, पूरा आपको समझ आ जाएगा राजकोषीय नीति क्या होती है और ये तमाम तरह के खर्चे, तमाम तरह की सरकार की आय क्या होती है, बहुत अच्छे से समझ जाओगे। तो इसको बहुत सेंसिटिव तरीके से सुनिए। अब देखिए स्टार्ट करते हैं, एक एक पॉइंट को बड़े ध्यान से सुनना। क्या है, जिस तरह आरबीआई मौद्रिक नीति बनाता है यानी कि मॉनेटरी पॉलिसी बनाता है, जिस तरह आरबीआई मॉनेटरी पॉलिसी बनाता है या मौद्रिक नीति बनाता है, किस लिए बनाता है? मुद्रा स्फीति को नियंत्रित करने के लिए। जो मुद्रा स्फीति होती है ना, उसको नियंत्रित करने के लिए आरबीआई एक नीति बनाता है जिसको हम मॉनेटरी पॉलिसी कहते हैं। ठीक उसी प्रकार भारत सरकार भी राजकोषीय नीति बनाती है। भारत सरकार राजकोषीय नीति यानी कि Fiscal Policy बनाती है अपने राजस्व यानी कि फंड को बनाए रखने के लिए, अपने कोष को बनाए रखने के लिए। जैसे हम अपने पैसे को मेंटेन करने के लिए कहीं बैंक में जमा करते हैं तो कहीं एफडी, कहीं आरडी, फलानी फलानी चीज़ों में हम क्या कर देते हैं, उसको इन्वेस्ट कर देते हैं। तो वो क्या होता है, हमारी अपनी नीतियाँ होती हैं। इसी तरह सरकार की अपनी नीतियाँ होती हैं, वो अपने फंड को मैनेजमेंट करने के लिए एक नीति बनाती है जिसको हम राजकोषीय नीति कहते हैं। अब देखिए ये जो राजकोषीय नीति होती है ना, इसमें होता क्या है सर, इसमें क्या होता है, सरकार जो होती है ना, जो गवर्नमेंट होती है, उसकी आय और उसके जो व्यय हैं, जो खर्चे हैं, जो खर्चा करती है ना, एक्सपेंडिचर होते हैं ना, इसमें यही चीज़ शामिल होती है। सरकार जो राजकोषीय नीति बनाती है इसमें कौन कौन सी चीज़ें होती हैं, सरकार की आय कहाँ से हो रही है और सरकार का खर्चा कहाँ हो रहा है, ये सारा कुछ इसमें शामिल होता है। टोटल यही होता है। और हम इससे संबंधित राजकोषीय घाटा, ये फलानी फलानी चीज़ें जरूर पढ़ेंगे, लेकिन वो हम बजट के बाद पढ़ेंगे। जब इस क्लास के बाद बजट की क्लास होगी, बजट के बाद शायद बजट में ही या बजट के बाद राजकोषीय घाटा वगैरह की क्लास आपको मिल जाएगी। तो ये देखिए, इसको समझते हैं। अब इसको समझते हैं कि सरकार ये जो आय है और ये जो खर्चे है ये कहाँ कहाँ करती है और कैसे कैसे आय को प्राप्त करती है। तो सरकार आय कहाँ से प्राप्त करती है, सरकार खर्चा कहाँ पे करती है। अगर ये दो पॉइंट आपने समझ लिए, लेकिन ये बहुत टेक्निकल पॉइंट हैं, इनको समझना बहुत मुश्किल हो जाता है क्योंकि ऐसे ऐसे वर्ड हैं, क्योंकि इकोनॉमी है ना, वो पूरा शब्दों का खेल है। इकोनॉमी अपने आप में एक शब्दों का खेल है। अगर आप इसके वर्ड को समझ जाते हैं तो बहुत अच्छे से इसको समझ पाएंगे। और मैं तो ये कहता हूँ, अगर ये राजकोषीय नीति और बजट वाली क्लास आपने समझ ली, क्योंकि इकोनॉमी अपने आप में एक है क्या, एक बजट बनाने का ही तो एक स, मतलब सब्जेक्ट है इकोनॉमी। इकोनॉमी में आप क्या पढ़ते हैं, क्या पढ़ते हैं, रिसोर्सेज का मैनेजमेंट ही तो पढ़ते हैं ना, मतलब एक बजट ही तो पढ़ते हैं ना। तो ये इसको बहुत समझना मतलब ज़रूरी है। अब देखिए ये आपकी क्या है, सरकार है।
ये आपकी सरकार है और सरकार की आय और ये आपके क्या है, खर्चे। अब सरकार देखिए आय कहाँ कहाँ से कर रही है। ये जो मैं आपको यहाँ पे दिखा रहा हूँ ये बहुत मतलब कम लेवल पे, अभी आगे बढ़ेंगे इसके। क्या है सरकार की आय, पहले यहाँ से समझ लीजिए, फिर हम सरकार के खर्चों को समझते हैं। देखिए सरकार की आय एक तो टैक्स के द्वारा होती है। टैक्स जो हम पिछली क्लासों में पढ़ चुके हैं, टैक्स पूरा सिस्टम हमने पढ़ लिया है। टैक्स क्या होता है, टैक्स की स्लैब्स वगैरह सब कुछ हमने देख लिया था। आयकर, इनकम टैक्स, भलानी फलानी, निगम कर, corporate service tax, central excise, custom duty, ये सब हमने पढ़ रखा है। तो ये सारी चीज़ें इसमें आ जाएंगी टैक्स में, डायरेक्ट और इनडायरेक्ट टैक्स ये इसमें शामिल होते हैं। और आपने एक सुना होगा पीएसयू। पीएसयू क्या होता है? Public sector undertaking. Public sector undertaking ये होता है पीएसयू। पीएसयू जिसमें आप सरकार की जो कंपनियां हैं, सरकारी जो कंपनियां हैं, जो सार्वजनिक क्षेत्र की उपक्रम है, सार्वजनिक क्षेत्र के जो कंपनीज वगैरह हैं, उनके बारे में अगर आप जानते हैं तो उन्हीं को हम क्या कहते हैं, पीएसयू कहते हैं। पब्लिक सेक्टर अंडरटेकिंग मतलब पब्लिक बोले तो सरकार, सेक्टर बोले तो क्षेत्र, अंडरटेकिंग माने जो उसके अंडर में आते हैं, जो सरकार के अंडर में आते हैं, मतलब सार्वजनिक क्षेत्र के जो उपक्रम होते हैं ना, उनको उनकी बात करते हैं। और सार्वजनिक क्षेत्र तो आप जानते ही हैं, कंपनी कोई भी है उसमें अगर 50% प्लस कैपिटल अगर गवर्नमेंट ऑफ इंडिया का है तो वो आपकी क्या कहलाएगी, पब्लिक सेक्टर अंडरटेकिंग में आ जाएगी, यानी कि सार्वजनिक क्षेत्र की कंपनी बोली जाएगी या सरकारी कंपनी बोली जाएगी, ऐसे समझ लीजिए। और उधार, उधार जो बारो वगैरह सरकार जैसे कि आरबीआई से ले लिया कभी पैसा, कभी वर्ल्ड बैंक से, कभी आईएमएफ से, ये तमाम तरीके की आय है। मतलब ये उधार ले लिया हो तो एक तरीके की इनकम ही गई, भले ही आपको चुकानी पड़े बाद में, लेकिन ये क्या है, आय है। पैसे भी आप कमाते हैं वो भी तो खर्चे ही करना पड़ता है, तो ये भी आपका वही है, उधार लिया वो भी आपको चुकाना है, तो ये भी आपकी क्या है, आय हो जाती है। तो ये इस तरीके से ये आय कमाती है, लेकिन ये एक बहुत शॉर्ट लेवल पे है, हम अभी आगे बहुत ब्रॉड लेवल पे इसको देखेंगे। अब इसका व्यय यानी कि खर्चा देख लेते हैं। सरकार जैसे आपने देखा होगा योजनाओं पे खर्चा करती है, अभी पीएम किसान योजना में आपकी दो दो हज़ार दे रही है, और ये आपकी क्या है, वृद्धावस्था, ओल्ड ओल्ड एज पेंशन, विधवा पेंशन, विकलांग पेंशन, तमाम तरीके की पेंशन लागू कर दी है सरकार ने, तो उन पे जो खर्चा कर रही है ये सब क्या है, सरकार के खर्चे हैं। सरकार इंफ्रास्ट्रक्चर को डेवलपमेंट करती है, रोड बनाती है, पुल बनाती है, नदी नालों को साफ सफाई कराती है, हॉस्पिटल्स, स्कूल्स, इलेक्ट्रिसिटी, ये सारी चीज़ें कौन प्रोवाइड कराता है, सरकार कराती है। तो इन पे भी तो सरकार का खर्चा होता है ना। हाँ बिल्कुल, ट्रेन है, लाइन है, सब कुछ ये ये सब आप संरचना में आ जाते हैं। जो भी सरकारी उपक्रम है जो जिनके बगैर मतलब एक कोई भी चीज़ चल ही नहीं सकती, वो आपकी अवसंरचनात्मक आपकी क्या होती है, ढांचागत विकास होता है, ढांचा तैयार करती है सरकार। छात्रवृत्ति आपको पता ही है, स्कॉलरशिप कितनी कितनी स्कॉलरशिप भी देती है। तो ये आपके सारे खर्चे होते हैं सरकार के, ये सब सरकार ही करती है। अब वो चाहे राज्य सरकार करे चाहे कोई भी सरकार करे, लेकिन होती क्या है, सब आपके क्या है, सरकार ही करती है। आगे बढ़िए और अच्छे लेवल पे समझने की कोशिश करते हैं। क्या है सरकार की प्राप्तियां और खर्चे। प्राप्तियां बोले तो आय, यहाँ पे हम इकोनॉमी में जब पढ़ते हैं ना राजकोषीय नीति में, तो इसको प्राप्तियों के हिसाब से पढ़ते हैं। क्या है, सरकार की प्राप्तियां और खर्च, कहाँ कहाँ से वो प्राप्त कर रही है पैसे को और कहाँ कहाँ वो खर्च कर रही है। अभी हमने देख तो लिया, लेकिन और अच्छे से देखते हैं और फिर और अच्छे से देखेंगे। अगर इस तरीके से आपने समझ लिया ना, कंप्लीट आपको समझ आ जाएगा। देखिए <clears throat> प्राप्ति, आय, आय बोले तो इनकम, और यहाँ पे क्या है खर्च, एक्सपेंडिचर। आय और इनकम, आय और इनकम बोले तो <laughs> आय तो इनकम ही होती है। आय और खर्च को हम देखेंगे, आय और व्यय को देखेंगे। तो ये मैंने यहाँ पे क्या है, आय लिखी है और ये मैंने यहाँ पे खर्च लिखा है। सर अभी भी तो आपने यही लिखा था, आय और खर्च लिखा था, फिर ये क्या तमाशा कर रहे हो। देखिए समझिए, यहाँ पे क्या है आय। अब हम देखेंगे आय कहाँ कहाँ से प्राप्त होती है और उस आय को क्या क्या कहते हैं, और खर्च को भी देखेंगे कि उस खर्च को क्या कहते हैं। तो एक तो होती है आपकी राजस्व आय, राजस्व प्राप्ति यानी कि Revenue Receipt. जो राजस्व रिसिप्ट होती है ना, एक तो वो होती है, एक आपकी पूंजीगत रिसिप्ट होती है, इसको हम क्या कहते हैं, कैपिटल रिसिप्ट कहते हैं, यानी कि Capital income कहते हैं। और ये हमारी क्या है, Revenue income यानी कि राजस्व आय, इसको हम कहेंगे। आप प्राप्ति को सीधे आय से जोड़ना, सीधे आय से जोड़ना। और इधर खर्च को देखिए, जैसे आपका राजस्व प्राप्ति होती है वैसे ही आपका राजस्व खर्च भी होता है। और जैसे आपकी राजस्व पूंजीगत प्राप्ति होती है यानी कैपिटल रिसिप्ट होती है, वैसे ही आपकी क्या है, कैपिटल एक्सपेंस भी होती है, Capital Expenditures भी होता है, यानी कि पूंजीगत खर्च भी होता है। सर इतना सब कुछ होता है? हाँ, अब इनको समझते हैं। देखिए ये क्या होता है, ये क्या होता है, ये क्या होता है और ये क्या होता है। इनकी डिफिनेशन को समझना बहुत ज़रूरी है, वरना आप कभी इनको समझ ही नहीं पाओगे कि राजस्व आय क्या होती है, पूंजीगत आय क्या होती है। होती तो दोनों आय ही है, दोनों में पैसा ही कमाती है सरकार और खर्च भी करती है तो दोनों में पैसा ही करती है, लेकिन वो किस तरह की, किस तरीके से कर रही है ये उस पर डिपेंड करता है। उसी को अलग अलग टर्म दे दिया जाता है, अलग अलग नाम दे दिया जाता है। करती पैसे से ये सब काम, पूंजी हो या राजस्व होता तो पैसा ही है, ऐसा तो नहीं राजस्व है तो कुछ और होगा, पूंजी है तो कुछ और होगा, वही होता है, सब कुछ वही होता है। बस उसकी जो प्रोसेस होती है प्राप्त करने की, उसकी जो एक तरीके की प्रक्रिया होती है, उसको हम अलग अलग तरीके से डिफाइन कर लेते हैं। अब यहाँ पे समझिए, सबसे पहले हम राजस्व आय को समझेंगे, फिर हम क्या समझेंगे, पूंजीगत आय को समझेंगे, फिर ये सारी चीज़ें समझते हुए चलेंगे। देखिए क्या है तो राजस्व आय को हम पढ़ रहे हैं, तो राजस्व आय आपकी किस तरह की होती है, राजस्व प्राप्ति आपकी किस तरह से होती है। देखिए यहाँ पे क्या लिखा है, ऐसी आय जहाँ सरकार का खर्चा ना हो, मतलब ऐसी आय जहाँ सरकार को कुछ भी खर्च ना करना पड़े और इनकम आ जाए। ठीक है सर। देनदारी भी ना बढ़े, जहाँ देनदारी ना बढ़े मतलब सरकार इस तरह के इस तरीके से पैसा कमाती है कि सरकार का कुछ भी खर्चा भी नहीं होता है और उसकी देनदारी लाइबिलिटी भी ना बढ़ती। मतलब ये देनदारी क्या होता है, मतलब सरकार को कहीं कुछ देना भी नहीं है, जब कहीं से कुछ खर्चा भी नहीं है, कहीं कुछ देना भी नहीं है और परिसंपत्ति भी कम ना हो। उसकी परिसंपत्ति बोले तो उसके पास जो भी चीज़ें हैं मौजूद उनमें से कोई कमी ना हो, सीधी सीधी बात है, कुछ खर्चा ही ना हो, कुछ खर्चा भी ना करना पड़े, कोई देनदारी भी ना पड़े, मतलब कोई किसी को चुकाना भी ना पड़े, किसी का कुछ भी पैसा हमें लौटाना भी ना पड़े और हमारी परिसंपत्ति भी कम ना हो, मतलब हमारे पास जो भी मौजूद है उसमें से कुछ भी कम ना हो, कोई सरकारी कंपनी हमको बेचनी ना पड़े, रेलवे का प्राइवेटाइजेशन ना करना पड़े। ये सारी चीज़ें इसमें आती हैं कि इस तरह से अगर कोई आय प्राप्त होती है सरकार की, जहां हमारा खर्चा भी ना हो, हमारी देनदारी भी ना बढ़े और हमारी परिसंपत्ति यानी हमारी संपत्ति भी कम ना हो, इस तरह की आय हम क्या कहेंगे, Revenue Receipt कहलाएगी या राजस्व प्राप्ति कहलाएगी। इसमें आपकी कहाँ कहाँ से आय होगी सर, जैसे कि आपको टैक्स, टैक्स से अब जब जब आपको टैक्स मिलता है, जब सरकार टैक्स कमाती है, टैक्स उसको मिलता है तो वो उसको कोई खर्चा थोड़ा ना करना पड़ता है टैक्स के लिए। और स्टाम्प बिक्री, स्टाम्प जो आप देखते हैं तहसील वगैरह में जो स्टाम्प वगैरह बिकते हैं, स्टाम्प की बिक्री होती है, तो वो भी क्या है, सरकार की आय है, उस पर कुछ खर्चा थोड़ा ना करना है, सीधी सीधे आय आ जाती है। जुर्माना लगाती है, कभी चालान कटा दिया, ये सब क्या है, सरकार के आय के साधन हैं और इनमें क्या है, सरकार का कुछ भी खर्चा नहीं होता, सिर्फ आय होती है, ना कोई परिसंपत्ति कम होती है, ना ही किसी को कुछ देना होता है, सीधे सरकार को आय होती है। और जो सरकारी कंपनियां हैं ना, उनसे जो भी लाभ होता है ना, वो आपका क्या कहलाता है, राजस्व आय आपकी कहलाती है। ठीक है सर, राजस्व आय आपकी ये हो गई। अब राजस्व प्राप्ति को देखिए, राजस्व प्राप्ति आपकी किस तरह की आपकी प्राप्ति होती है, इसको आप समझिए। ये कैसी होती है, ये आपकी वो आय होती है, ऐसी आय जहां सरकार की देनदारी बढ़े, जहां सरकार की देनदारी बढ़े और परिसंपत्ति कम हो। समझ गए। यहाँ पे क्या था, यहाँ पे ना तो देनदारी बढ़ रही थी और ना ही परिसंपत्ति कम हो रही थी, लेकिन यहाँ क्या हो गया, देनदारी भी बढ़ेगी और परिसंपत्ति भी कम होगी और वहाँ से अगर कोई इनकम हो रही है तो वो हमारी पूंजीगत प्राप्ति कहलाएगी, कैपिटल रिसिप्ट कहलाएगी। सर ये कैसी, देखिए अभी समझते हैं। ये जो अल्प बचतें होती हैं, ये सर नहीं समझ आएगा मेरे, अल्प बचतें क्या, जैसे कि हम हमारे जो अकाउंट्स होते हैं ना, हम लोगों के जो अकाउंट्स होते हैं, सेविंग अकाउंट, करंट अकाउंट, देखिए ये सब कुछ सरकार का ही होता है। आप आरबीआई पढ़ें, बैंकिंग पढ़ें, भले ही आपने अलग तरीके से पढ़ा हो, ये सरकार इनसे कर्ज लेती है, ये है वो है, लेकिन वो सब सरकार के ही होते हैं। तो हमारे जो खाते हैं वो पैसा कहाँ जमा होता है, वो हमारे तो एक तरीके से सरकार के ही पास होता है। और हमारी जो बचतें हैं ना वो सरकार के पास होती हैं, तो वो तो हम जब जाएंगे निकालने बैंक से, वो तो सरकार हमको देगी ही देगी, वो तो हमें मिलना ही मिलना है। तो ये क्या होती हैं, ये सरकार की देनदारी होती है, मतलब सरकार को देना ही होता है, ये लौटाना पड़ता है। लेकिन वो हम जमा करते हैं तो वो उसको इनकम भी हो जाती है। तो ये अल्प बचतें जो हम करते हैं ये क्या होती हैं, सरकार की आय बनती हैं। हम जो खाते में पैसा जमा करते हैं वो सरकार की इनकम हो जाती है, लेकिन वो कैसे इनकम होती है, सरकार को वो हमें देनी पड़ती है, यानी वो सरकार की देनदारी है। अगर हम जितना ही ज़्यादा कम जमा करेंगे उतना ही ज़्यादा उसकी देनदारी बढ़ेगी। उधार लिया पैसा, अगर सरकार ने कहीं से कुछ उधार ले लिया है, जैसे कि आरबीआई से उधार ले लिया, वर्ल्ड बैंक से उधार ले लिया, आईएमएफ से उधार ले लिया, एडीबी बैंक होती है कि एशियन डेवलपमेंट बैंक, वहाँ से उधार ले लिया, तो यहाँ से जहाँ से भी सरकार उधार लेती है ना, तो ये तो चुकाना ही पड़ेगा उसको, और इसका क्या है, देनदारी बढ़ेगी। तो ये क्या हो गया, देनदारी बढ़ेगी, चुकाना पड़ेगा ना, तो ये हमारी क्या हो गई, पूंजीगत प्राप्ति हो गई। और एक होता है विनिवेश, जिसको हम कहते हैं डिसइन्वेस्टमेंट। विनिवेश क्या होता है दोस्तों, जिसमें सरकार सरकार क्या है, जब कुछ हिस्सा बेच दे, जैसे कि कोई सरकारी कंपनी है, सरकार कहती है हमको पैसे की ज़रूरत है, और कोई भी कोई भी सर मतलब निजी क्षेत्र का व्यक्ति आए वो इसको खरीद सकता है, इतने परसेंट खरीद सकता है। तो सरकार अगर कुछ बेचती है तो उससे क्या मिलता है, सरकार को पैसा मिलता है, और सरकार को पैसा मिल रहा है इसका मतलब क्या है, उसने कुछ बेचा है, और बेचा है तो क्या हुआ, उसकी परिसंपत्ति में कमी आई है, उसकी संपत्ति कम हुई है, पैसा तो प्राप्त हो गया है लेकिन उसकी संपत्ति कम हुई है। तो ये दोनों बात यहाँ से स्पष्ट हो जाती है कि जहाँ देनदारी बढ़े और परिसंपत्ति कम हो, वो आपकी क्या है, पूंजीगत प्राप्ति आपकी कहलाती हैं। और ये आपकी जहाँ ये सारा कुछ ना हो, खर्चा भी ना हो, देनदारी भी ना बढ़े, परिसंपत्ति भी कम ना हो, ये आपकी राजस्व रिसिप्ट कहलाती हैं, यानी राजस्व प्राप्ति कहलाती हैं। सर समझ आ गया, लेकिन अभी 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 समझ में नहीं आया होगा सही से, और आगे बढ़ेंगे तो और अच्छे से समझ में आएगा। अब देखिए यहाँ पे समझिए, अब एक्सपेंडिचर को समझ लेते हैं, जैसे कि राजस्व आपका खर्च और पूंजीगत खर्च, ये दोनों टर्म समझना बहुत मुश्किल है और बहुत ज़रूरी भी है। <clears throat> देखिए राजस्व खर्च को समझते हैं। राजस्व खर्च ऐसा खर्च जहां सरकार ऐसा खर्च जहां सरकार कोई भौतिक संपत्ति का निर्माण भी ना करे। क्या है मतलब, सरकार खर्च करी गई तो कुछ ना कुछ तो करेगी ना, कुछ ना कुछ कहीं निर्माण करेगी, कुछ खरीदेगी, कुछ तभी तो आपका क्या है खर्चा आएगा ना। आप कुछ बनाएंगे तो खर्चा आएगा, कपड़े लाएंगे तो खर्चा आएगा, कोई ईंट बजरी पत्थर लाएंगे तो खर्चा आएगा। लेकिन यहाँ पे समझिए राजस्व खर्च क्या है, कोई भी कोई भौतिक संपत्ति का निर्माण भी ना करे, मतलब खर्चा कर रही है लेकिन कुछ निर्माण नहीं कर रही है। कोई भौतिक संपत्ति बोले तो ना कोई पुल बना रही है, ना कोई बिल्डिंग, ना कोई रोड, कुछ भी नहीं बना रही है, लेकिन खर्चा कर रही है। और देनदारी भी कम नहीं हो रही। ऐसा भी नहीं किसी का पैसा आ रहा था आरबीआई का या वर्ल्ड बैंक का, आईएमएफ का, उसका ही निपटा दिया, चलो ये खर्चा हो गया, ऐसा भी नहीं किया। फिर सर कहाँ कर दिया इसने खर्च, ये कैसा, मतलब ये तो वही हो गया, मेरे पास रहा ही नहीं और गया कहाँ। तो ये आपकी वही बात हो गई है कि क्या है, कोई भौतिक संपत्ति का निर्माण भी नहीं किया और देनदारी भी कम नहीं हुई और पैसा जो था वो जेब में रहा नहीं, खर्च हो गया सब। सर ये क्या हो गया, क्या दान में लुटा दिया? हाँ सर ऐसे ही कुछ किया होगा। देखिए क्या किया इसने, यहाँ पे क्या किया इसने, राजस्व खर्च में इसने क्या किया, कोई भौतिक संपत्ति नहीं बनाई, कोई देनदारी भी कम नहीं की इसने, किसी का भी पैसा नहीं लौटाया और पैसा सब खर्च कर दिया। कैसे किया? ब्याज भुगतान में कर दिया सर, जो लोन ले रखा था ना उसका ब्याज निपटा दिया। अच्छा ब्याज निपटा दिया, लोन नहीं निपटाया। मान लिया एक करोड़ रुपए का लोन ले रखा था सरकार ने, तो एक करोड़ तो नहीं निपटाया, लेकिन उसका जो भी ब्याज बना, लाख दो लाख जो भी करोड़ खान जो भी मतलब बना, लाख करोड़ खान तो नहीं बनेगा, तो वो ब्याज निपटा दिया। तो ब्याज भुगतान अगर कर दिया तो ये इसमें आ जाएगा राजस्व खर्च में। छात्रवृत्ति जो योजनाएं चलती हैं, छात्रवृत्ति पे खर्च कर दिया। अब छात्रवृत्ति अगर किसी को दी है तो क्या क्या कुछ निर्माण किया सरकार ने, क्या कुछ देनदारी उसकी कम हुई, क्या कर्जा उसने कुछ निपटा पाया अपना बैंक से जो लिया था, नहीं निपटा पाया। पेंशन पे खर्च किया, जो आपकी सोशल आपकी स्कीम्स हैं, जैसे कि वृद्धावस्था पेंशन है, पीएम किसान सम्मान निधि है, आपकी विकलांग है, विधवा पेंशन, इस पे खर्च कर दिया, इनको पैसा दे दिया। तो क्या क्या सरकार ने कुछ अपनी देनदारी कम की? नहीं की। कोई निर्माण किया? कुछ भी निर्माण नहीं किया। ये सिर्फ समाज सेवा के लिए क्या है, क्या खर्चा किया? समाज सेवा, सोशल सोशल आपका क्या है, <clears throat> social service की। रक्षा पे खर्च किया, रक्षा जानते हैं ना, डिफेंस पे खर्चा कर दिया, क्या उससे कुछ बनेगा, मतलब कुछ निर्माण हुआ या कुछ देनदारी कम हुई सरकार की? नहीं, कुछ भी कम नहीं हुआ। सरकार के पास उतना ही कर्जा है, सरकार के पास अभी कोई चीज़ निर्माण नहीं है, रोड बनाने को सब पड़े ही हैं। तो मतलब ऐसा खर्चा जो होता है ना, ये आपका राजस्व खर्चा कहलाता है। और सैलरी सब्सिडी, सैलरी देती है सरकार, सब्सिडी देती है, जैसे कि गैस सिलेंडर पे सब्सिडी, तमाम तरह की सब्सिडी देती है। आप क्रेडिट कार्ड जो होता है ना, के केसीसी क्रेडिट कार्ड, उस पर सब्सिडी देती है। बहुत सारी सोलर सोलर पैनल पे सब्सिडी, बहुत सारी योजनाएं हैं जिन पर सरकार भर भर के सब्सिडी देती है। तो जो भी सब्सिडी देती है सरकार, उनसे कुछ भी देनदारी कम नहीं होती है सरकार की, पैसा भी चला जाता है और सरकार उतना ही कर्जे में रहती है और कुछ निर्माण भी नहीं कर पाती है। तो ये आपकी क्या है, राजस्व खर्च में आ जाती हैं। अब पूंजीगत खर्च को समझिए। ऐसा खर्च जहां सरकार कोई भौतिक संपत्ति का निर्माण करे, निर्माण कार्य करे और देनदारी कम करे और अपनी जो लायबिलिटी है, जो देनदारी है, किसी का चुकाना है, उसको भी कम करे कि चलो एक करोड़ था, पचास लाख निपटा दिया, अब कुछ तो कम हुआ, तो ये वाला खर्चा क्या कहलाएगा? पूंजीगत खर्चा कहलाएगा। कोई भी भौतिक संपत्ति का निर्माण करे या देनदारी कम करे तो ये आपका पूंजीगत खर्चा कहलाएगा। देखिए यहाँ पे कैसे समझेंगे, जहाँ आपकी क्या है देनदारी बढ़े और परिसंपत्ति कम हो, वो आपकी क्या है पूंजीगत प्राप्ति है। और जहाँ आपकी क्या है कोई संपत्ति का निर्माण करे और देनदारी <clears throat> कम हो तो वो आपकी क्या है वो पूंजीगत आपकी क्या है खर्च है। तो ऐसे आप समझ लेना। अब यहाँ पे ये क्या करेगी, जैसे कि सड़क निर्माण कार्य करा दिया, मशीनें लगवा दी और उधारी वापस कर दी, जो आरबीआई वर्ल्ड बैंक का कर्जा आ रहा था उसको निपटा दिया। इसमें क्या है जैसे कि मूलधन वगैरह निपटा है। तो देखिए ये अगर आपने ये दो स्लाइडें अगर आपने समझ ली, बहुत अच्छी स्लाइडें थी, तो अब इनके ही आधार पे आप सारा कुछ समझेंगे। आगे सब कुछ मैंने जो लिख रखा है वो यही है, लेकिन आपको धैर्य बना के रखना, अगर यही है तो फिर क्यों पढ़ाओगे, नहीं, आगे और भी चीज़ें हैं। देखिए राजस्व की सरकार की प्राप्तियां और खर्च क्या थी आपकी, एक तो आपकी क्या थी प्राप्तियां, प्राप्तियां ये वाली प्राप्तियां यानी कि आय, और ये आपका खर्च, इसको समझिए। ये आपका राजस्व आपकी प्राप्ति थी और राजस्व आपकी पूंजीगत प्राप्ति थी, और यहाँ पे राजस्व खर्चा था और यहाँ पे पूंजीगत खर्चा था। ये हमने दोनों ये भी समझा। अब इसको और अच्छे से समझते हैं। देखिए कैसे समझेंगे, यहाँ से बहुत अच्छे से समझेंगे। अभी पीछे जो समझा उसका एक तरीके से रिवीजन भी है और कुछ एडिशनल चीज़ें भी हैं इसमें। देखिए यहाँ पे देखिए <clears throat> प्राप्ति यानी कि इनकम कहाँ कहाँ से सरकार प्राप्त करती है। एक तो राजस्व प्राप्ति होती है, एक आपकी पूंजीगत प्राप्ति होती है। ऐसी आय जहाँ सरकार का खर्च ना हो, देनदारी ना बढ़े और परिसंपत्ति भी कम ना हो, ऐसा हमने क्या बताया, ये Revenue Receipt आपकी कहलाती है। ये क्या होता है, Revenue Receipt आपकी कहलाती है। और जो पूंजीगत प्राप्ति होती है, जो पूंजीगत प्राप्ति होती है इसमें क्या होता है सर, ऐसी आय जहां सरकार की देनदारी बढ़े, परिसंपत्ति को कम करना पड़े, अपनी परिसंपत्ति को कम करना पड़े, तो वो आपकी क्या कहलाती है, पूंजीगत आय कहलाती है, पूंजीगत प्राप्ति कहलाती है। ये हमने आपको बता दिया, जैसे कुछ बेचना पड़े, ये हमने सारी चीज़ें अभी आपको यहाँ पे समझाई थी। अल्प बचते हैं, उधार लिया पैसा, ये सब आपका डीनिवेश, सब कुछ ये क्या है, ये होता है इसमें। अब आगे बढ़ते हैं, इसको अभी समझेंगे, अभी ये समझे नहीं हम। अब देखिए ये जो हमने अभी बताया आपको क्या, ये राजस्व प्राप्ति यानी कि प्राप्तियाँ, इनको अब और अच्छे से समझने की कोशिश करेंगे। क्या है, और अच्छे से समझने की कोशिश करेंगे। राजस्व प्राप्ति और आपकी पूंजीगत प्राप्ति क्या है, ये है आपकी राजस्व प्राप्ति और ये है आपकी पूंजीगत प्राप्ति। अब राजस्व प्राप्ति आपकी किस तरह की प्राप्ति होती है, जो हमने पीछे पढ़ा वो एक ऐसी चीज़ थी जैसे आप शॉर्ट आप रिवीजन करें तो वो आप कर लें, लेकिन आपको डिटेल में समझना है तो यहाँ से समझने की कोशिश करें। देखिए राजस्व प्राप्ति में क्या क्या चीज़ें आएंगी आपकी, देखिए यहाँ पे देखिए, एक तो आपने जो टैक्स से पैसा कलेक्ट किया यानी कि टैक्स Revenue इसमें आएगा, और गैर टैक्स यानी कि नॉन टैक्स Revenue भी इसमें आएगा, नॉन टैक्स राजस्व भी इसमें शामिल होगा। और गैर कर के अतिरिक्त मतलब कर भी नहीं लिया, गैर कर भी नहीं लिया, उसके अतिरिक्त भी सरकार का कुछ पैसा आता है वो इसमें आपका शामिल हो जाएगा। अब ये पूंजीगत प्राप्ति में क्या है, इसमें उधारी होगी और आपका क्या है डीनिवेश होगा, और सरकार जो हम लोग अल्प बचते करते हैं वो सारी चीज़ें होंगी, लेकिन आप उधारी और डीनिवेश को अच्छे तरीके से आप समझने की कोशिश करें। अब देखिए पहले हम ये वाली चीज़ें समझेंगे क्या है। सबसे पहले हमने कर राजस्व को समझेंगे। कर राजस्व में आपका क्या होता है, कर राजस्व में आपका क्या होता है ये देखिए, एक आपका होता है प्रत्यक्ष कर और एक होता है आपका अप्रत्यक्ष कर। डायरेक्ट एंड इनडायरेक्ट टैक्स आपका किस में आता है, इस राजस्व रिसिप्ट में आता है, यानी कि Revenue Receipt होता है, जिसमें आपने आयकर को देखा, निगम कर है, सेंट्रल एक्साइज ड्यूटी है, जीएसटी है, कस्टम ड्यूटी है, फलानी फलानी जितने भी तरीके के कर है ना, जितने भी तरीके के टैक्स हैं ना, वो आपके इस टैक्स Revenue में ही आ जाएंगे। समझे आप? नहीं समझे ना? समझ तो गए हैं आप, समझ गए हैं ना। अब यहाँ पे देखिए, अब यहाँ पे देखिए गैर राजस्व कर। गैर राजस्व कर क्या होता है, जैसे कि ब्याज प्राप्तियां, सरकार ने कहीं से ब्याज लिया है, कहीं से क्या है इंटरेस्ट रिसिप्ट, ब्याज प्राप्तियां, मतलब क्या है इसमें क्या है, अगर सरकार ने कहीं से ब्याज प्राप्त किया है, क्या किया है, ब्याज प्राप्त किया है, इसमें भी आपकी क्या है इनकम हो जाएगी। कैसे, सरकार भी तो लोन देती है ना राज्य सरकारों को। आपने अभी इसको देखिए, अब बहुत डिटेल में समझ रहे हैं हम। अभी जो पीछे हमने समझ समझा था उसका एक एडवांस है, यहाँ पे हमने टैक्स वगैरह को देख लिया, टैक्स वगैरह को देख लिया, जिसमें आपका क्या है सरकार, इसमें आपके क्या है स्टाम्प वगैरह सब कुछ आ जाएंगे। क्या स्टाम्प वगैरह इसमें टैक्स में सब कुछ आपका आ जाएगा, क्योंकि स्टाम्प भी क्या होता है वो कैपिटल गेन टैक्स होता है, आपका एक तरीके का कैपिटल गेन टैक्स होता है, तो ये सरकार का वो भी इसमें टैक्स भी शामिल होगा। और गैर कर में क्या होगा, जैसे कि ब्याज प्राप्ति, सरकार ने मान लिया राज्य सरकारों को क्या दिया, ये है आपकी केंद्र सरकार, इसने राज्य सरकारों को क्या दिया, लोन दे दिया, ऋण दे दिया। अब ये लोन से जो भी ब्याज प्राप्त होगा ना सरकार को, वो सरकार की क्या कहलाएगी, ब्याज प्राप्तियां कहलाएंगी, तो वो भी तो इनकम हुई ना। तो देखिए इनकम आनी चाहिए, कहीं से भी आनी चाहिए, लेकिन वो जैसी आएगी उसी को नाम दे दें।
उसी को हम क्या कह देंगे, नाम दे देंगे उसी तरीके का। तो ये हमारा क्या हो गया, ब्याज प्राप्ति वाली इनकम हो गई। सर ठीक है, समझ में आ गया। ये भी आपकी ये गैर कर में, ये कोई टैक्स नहीं है, लेकिन ये भी सरकार की इनकम है, ठीक है। डिविडेंड्स एंड प्रॉफिट्स, ये क्या होता है सर? डिविडेंड एंड प्रॉफिट, जो भी हमने पीएसयू की बात की थी ना, पब्लिक सेक्टर अंडरटेकिंग की बात की, जो सरकारी कंपनियों से सरकार को लाभ प्राप्त होता है ना, सरकार का, सरकारी कंपनियां हैं, उनसे जो भी प्रॉफिट होता है ना, जैसे कि आपकी, आप जो नवरत्न कंपनियां देखेंगे ना, ये सारी क्या है, ये सब सरकार की कंपनियां हैं, सब सरकारी कंपनी जो होती हैं, और इनसे जो भी लाभ प्राप्त होगा ना सरकार को, वो आपका सरकार का डिविडेंड्स कहलाएगा, प्रॉफिट्स कहलाएगा। तो वो भी आपका क्या है, सरकार का आमदनी है, वो भी सरकार की आय है। तो ये आपकी क्या है, गैर राजस्व आपकी क्या है, गैर कर आपकी राजस्व है। और जैसे अनुदान कहीं से मिलता है सरकार को, सरकार को कहीं से अनुदान मिल गया, जैसे कि अनुदान किसने दे दिया, वर्ल्ड बैंक ने दे दिया, आईएमएफ ने दे दिया, एडीबी ने, आरबीआई ने कहा ये लो पैसा आप, और इसको आप सोशल सर्विस में खर्च करना, आप आप क्या करना, ग्रामीण विकास कार्यों में लगा देना, आप रोड एंड इंफ्रास्ट्रक्चर में लगा देना। तो ये आपका कैसा है, ये वाला पैसा जो है ना, ये जो इन चीज़ों ने आपको क्या है, वर्ल्ड बैंक इन वगैरह ने आपको क्या दिया है, उधार दिया है। उधार बोले तो अनुदान में दिया है। अनुदान एक ऐसी चीज़ होती है जो ये वापस नहीं मांगेंगी, कहेंगी ये आप इन पे खर्चा कीजिए, तो ये वापस नहीं मांगेंगी। और जब ये वापस नहीं मांगेंगी तो ये सरकार की कैसी आय हो गई, इनमें आपको सरकार को किसी को देना तो है नहीं, कुछ लौटाना तो है नहीं, तो ये आपकी क्या हो गई, राजस्व प्राप्ति वाली आय हो गई है सर। बिल्कुल सही बात, बिल्कुल समझ गए सर, समझ गए, समझ गए। और ग्रांट, और क्या है ग्रांट, यहाँ पे भी ग्रांट ही लिख गया है, यहाँ पर भी क्या लिख गया है, ग्रांट ही लिख गया है, इसको आप छोड़ना। यहाँ पे क्या है, जो कुछ आपकी सरकार की कुछ कुछ सरकार क्या करती है, सर्विसेज देके, ये मैं टर्म सही कर दूंगा, यहाँ पे क्या होना चाहिए था, सर्विस देके आय प्राप्त करती है, सेवाओं से प्राप्त आय। मतलब जैसे कि सरकार ने आपके लिए शिक्षा व्यवस्था कर दी, अब शिक्षा व्यवस्था पे वो कुछ ना कुछ आपका क्या लेती है, कुछ ना कुछ आपसे नॉमिनल वगैरह फीस लेती है, चाहे वो एक रुपये दो रुपये कुछ भी लेती है। सरकार ने स्वास्थ्य सुविधाएं चलाई हैं, हॉस्पिटल्स चलाए हैं, उनमें सरकार क्या करती है, एक रुपये का पर्चा बनवाओ जाके, तो वो देखिए कुछ भी नॉमिनल सा हो, लेकिन वो सरकार की आय होती है। और संस्कृति पे जैसे कि आप क्या करते हैं, सरकार ने क्या किया, बहुत सारी क्या बनवा दी सरकार ने, बहुत सारे आपके क्या हैं ऐसे आपके मॉन्यूमेंट्स बनवा दिए, जैसे कि सरकार की आय कहाँ कहाँ से होती है। देखिए ये ताजमहल वगैरह हैं, ऐसी ऐसी बहुत सी इमारतें हैं, लोग इनको देखने आते हैं ना, देखने आते हैं तो इनसे क्या होती है, इनकम जनरेट होती है। ये इनकम क्या कहलाती है, ये भी सरकार की आय में शामिल होती है। और ये कोई टैक्स नहीं होता, ये कोई टैक्स नहीं होता है, लेकिन ये सब क्या होती है, सरकार की इनकम होती है। जैसे कि अभी क्या बनवाई थी वो सरदार वल्लभ भाई पटेल की आपकी क्या है मूर्ति बनवाई थी, तो उससे जो प्राप्त आय होगी, देखिए उसमें जो बनवाने में जो खर्चा लगाना, जो खर्चा लगाना वो आपका कौन सा खर्चा होगा, वो आपका कौन सा खर्चा होगा वो हम अभी आगे आपको बता देंगे, या आप पीछे से मैंने जो बताया उसके हिसाब से आप समझिए और मुझे कमेंट कीजिए। और वो खर्चा होगा और उससे जो प्राप्त आय हो रही है ना, जो आय हो रही है ना, वो आपकी क्या हो जाएगी, संस्कृति वाली आय हो जाएगी। समझ गए ना, ये बात समझ गए। अब देखिए ये सारी चीज़ें हैं। और आगे बढ़ते हैं। अब एक होते हैं गैर कर के अतिरिक्त भी होता है, गैर कर के अतिरिक्त भी तो आपका एडिशनल Revenue होता है ना। जैसे कि सिक्के डलाई, सरकार सिक्कों को डालती है, आपको पढ़ाया था कि सरकार सभी तरीके के सिक्के क्या है डालती है। तो सिक्के ढलाई पर जो भी प्राप्त लाभ होता है उस पर भी लाभ होता है सर, हाँ, क्योंकि सिक्के डालती है ना, तो मान लिया कि ढलाई की लागत है एक रुपये, कोई सिक्का सरकार ने ढाला, मतलब ढलाई ढलाई की, जैसे कि दस रुपये का सिक्का बनाया, दस रुपये का आप सिक्का देखते हैं, उसकी ढलाई कीमत आपकी कितनी है, ढलाई की जो लागत है ना वो आपकी मान लिया एक रुपये है, कितनी है, एक रुपये आपकी क्या है ढलाई कीमत है। ये देखिए ये ढलाई लागत आपकी एक रुपये है और सिक्के का मूल्य कितना है दस रुपये, तो नौ रुपये आपका क्या हो गया, सरकार का लाभ हो गया। ये इस तरह का आपका क्या होता है, गैर कर के अतिरिक्त, मतलब ना तो टैक्स है ना ना नॉन टैक्स है, उसके भी अलावा जो इनकम कर रही है सरकार वो आपकी क्या कर रही है, ये कर रही है सिक्कों वगैरह से ये आपकी कमाती है, एक रुपए का नोट छापती है। अब ये हमने समझ लिया, क्या समझा दोस्तों हमने, ये हमने क्या समझा दोस्तों, ये हमने समझा राजस्व प्राप्ति, राजस्व प्राप्ति को समझा। अब हम समझेंगे पूंजीगत प्राप्ति। वैसे तो ये हम समझ चुके हैं, लेकिन इसको बहुत अच्छे समझने के लिए ये चीज़ें भी समझनी होंगी। इसमें क्या होगा, पूंजीगत प्राप्ति में आपका क्या होता है, पहले आप मुझे ये बताइए पूंजीगत प्राप्ति होती क्या है, उस इसकी डेफिनेशन बताइए। देखिए ये इसकी डेफिनेशन क्या है, मैंने अभी आपको बताई थी। पूंजीगत प्राप्ति में क्या होती है, जहाँ देनदारी भी, देनदारी बढ़े और परिसंपत्ति को कम करना पड़े, ये आपकी क्या कहलाती है, पूंजीगत प्राप्ति कहलाती है। तो जहाँ देनदारी बढ़ेगी सरकार की और परिसंपत्ति कम होगी, वो आपकी क्या कहलाएगी, पूंजीगत प्राप्ति कहलाएगी। जैसे उधारी, अगर सरकार ने कहीं से बारो लिया है, कहीं से सरकार ने उधार पैसा ले रखा है, कहीं से लोन ले रखा है, तो वो क्या है ना, वो सरकार को लौटाना है, और वो सरकार को लौटाना है तो वो सरकार की देनदारी हो गई, देयता हो गई, देयता बढ़ेगी, जितना लोन लेगी उतनी ज़्यादा देनदारी बढ़ेगी। यह सरकार ने डिसइन्वेस्टमेंट कर दिया, यानी कि सरकार ने अपनी परिसंपत्ति को बेच दिया, अपनी संपत्ति को बेच दिया। कैसे और उससे प्राप्त किया है। अब यहाँ पे दोनों चीज़ों को समझते हैं। जो उधारी होती है ये एक तो आंतरिक उधारी होती है, इंटरनल बारोइंग होती है, और एक आपकी एक्सटर्नल बारोइंग होती है। तो इसको समझते हैं, इंटरनल और एक्सटर्नल उधारी। देखिए जो इंटरनल होगी वो आपकी क्या होगी, जैसे आरबीआई से पैसा ले लिया सरकार ने, कॉमर्शियल बैंकों से पैसा लेगी, ले लिया, एसबीआई से या जो भी सरकारी बड़ी बैंकें हैं उनसे पैसा ले लिया, चाहे वो आप एचडीएफसी ले, किसी से भी ले, किसी से भी ले ले, जो कमर्शियल बैंक है उनसे जो लिया पैसा है, उधार पैसा लिया है ना, वो आपका क्या हो जाएगा, आंतरिक उधारी में आ जाएगा। अगर उसने किसी से वर्ल्ड बैंक है, आईएमएफ है, एडीबी है, इनसे पैसा लिया ना, तो ये आपका ये आपका बाहरी बाहरी उधारी आ जाएगी, बाहर उधारी आ जाएगी। लेकिन होगा क्या, ये उधारी और ये चुकाना होगा, यानी कि देयता बढ़ेगी। और यहाँ पे क्या किया इसने, विनिवेश कर दिया, विनिवेश कर दिया ना, तो इसने क्या किया, अपना कुछ बेचा होगा। जब सरकार अपनी परिसंपत्ति यानी एसेट का कुछ हिस्सा बेचकर पूंजी प्राप्त करे, यानी कि इनकम प्राप्त करे, तो ये आपका क्या कहलाएगा, पूंजीगत प्राप्ति में आएगा। समझ गए ये भी? हाँ सर समझ गए। आगे बढ़ते हैं दोस्तों, आगे बढ़ते हैं, खर्च के बारे में देखते हैं, खर्च को समझते हैं। जैसे अभी हमने समझा था आय को, जो कि आपकी पूंजीगत और आपकी राजस्व आय को समझा। अब हम समझते हैं खर्च को। वैसे हम समझ चुके हैं लेकिन और अच्छे से समझ लेते हैं। क्या है राजस्व आय, यानी कि रिवेन्यू एक्स, यहाँ पे मैंने राजस्व खर्च है तो रिवेन्यू एक्सपेंस या रिवेन्यू एक्सपेंडिचर भी कह सकते हैं, पूंजीगत खर्चे यानी कि कैपिटल एक्सपेंस कह सकते हैं, कहते ही हैं, कह कह सकते हैं। अब देखिए राजस्व खर्च, कोई भौतिक संपत्ति का निर्माण भी ना करे ऐसा खर्चा सरकार का, जहां सरकार कोई भी निर्माण कार्य ना करे और देनदारी भी अपनी कम ना करे, वो आपकी क्या कहलाएगी, वो आपकी राजस्व खर्च कहलाएगा, राजस्व खर्च कहलाएगा। अब इसमें देखिए, जैसे कि राज्यों को दिया गया अनुदान, सरकार अगर राज्यों को कुछ अनुदान दे देती है, जैसे कि सरकार को अनुदान मिलते हैं, सरकार भी अनुदान दे देती है। कुछ ऐसे पिछड़े राज्य होते हैं उनको डेवलपमेंट के लिए सरकार उनको अनुदान जैसे दे देती है, जैसे कि बिहार हो गया, ऐसे बहुत से आपके जो नॉर्थ नॉर्थ ईस्ट के राज्य हैं, आपके सेवन सिस्टर्स वाले राज्य, उनमें सरकार ऐसा करती रहती है। तो और ब्याज भुगतान, और अगर सरकार ने ब्याज का भुगतान कर दिया लेकिन क्या है, मूलधन का भुगतान नहीं किया, ना कि मूलधन चुकाया, तो ये भी आपका क्या कहलाएगा, राजस्व खर्च कहलाएगा, क्योंकि इसमें सरकार ब्याज तो भुगतान कर रही है लेकिन मूलधन वैसा ही बना है, अभी हम कर्जे में हैं तो देयता नहीं कम हो रही है। और सब्सिडी वगैरह दे रही है, पीएम सम्मान निधि योजना दे रही है, पेंशन, वृद्धावस्था, विधवा, विकलांग ये पेंशन लुटा रही है, छात्रवृत्ति दे रही है, वेतन दे रही है, रक्षा पे खर्च कर रही है, पुलिस पे खर्च कर रही है। ये जितने तरीके का ऐसा खर्च है ना, जो सरकार को अपने तरी, अपने अपने कोष से देना पड़ता है, और सरकार का कोई ना तो देयता कम होती है, ना ही सरकार का कोई आपका क्या है इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलपमेंट कार्य हो पाता है। तो ये सारा आपका खर्च राजस्व खर्च कहलाता है।
क्या कहलाता है? राजस्व खर्च कहलाता है। सही बात है सर। आगे बताइए। अब देखिए पूंजीगत, पूंजी में क्या होता है, जब कोई सरकार कुछ निर्माण करेगी, पूंजी को लगाएगी तो निर्माण ही करेगी, पूंजी खर्च करेगी जब कोई भौतिक संपत्ति का निर्माण कार्य करे और अपनी या फिर देयता को कम करेगी, ये लो आपका लोन था, ये लो आप अपना रखो, तो ऐसे कार्यों को जब करेगी ना तो वो पूंजीगत खर्च कहलाएंगे। ये क्या है, जैसे कि अवसंरचना निर्माण पे कार्य कर रही है, पुल बना रही है, सड़कें बना रही है, स्कूल, अस्पताल, बिजली, ट्रेन के लिए आपकी क्या है रेल पटरियाँ, ये सारी चीज़ें कर रही है ना, तो ये सब आपका क्या कहलाएगा, कैपिटल एक्सपेंस कहलाएगा, जिसमें आपकी उधारी वापसी करना भी आ जाएगा, मूलधन को लौटा देना कि ये लो आपका सारा ही कर्जा उतार दिया, नई मशीनें खरीदना, भारत सरकार मिसाइलें खरीदती है विदेशों से, आपने वो कौन सी रूस से खरीदी थी आप लोग कमेंट करके बताना, फोर क्या है, चार सौ करके है, मुझे कुछ नाम सही से उसका याद नहीं आ रहा है। राज्यों को ऋण, राज्यों को ऋण देना क्या है, राज्यों को ऋण देना यहाँ पे आ जाएगा। अगर सरकार ने क्या किया, यहाँ पे क्या है, राज्यों को, यहाँ पे क्या है, सरकार क्या करेगी, राज्यों को ऋण देना, ये ये टर्म कुछ गलत इसमें यूज हो गया है, राज्यों को ऋण देना, राज्यों को ऋण देगी तो उससे क्या होगा, उससे तो सरकार की आय होगी, लेकिन अगर एक तरीके से देती है तो वो खर्चा भी होगा, और उस खर्चा से क्या है, उसकी कुछ निर्माण होगा, एक तरीके से देखें तो निर्माण भी होगा, कुछ पैसा पैदा होगा, अगर ऋण दिया तो उसके बदले में क्या मिलेगा, पैसा मिलेगा, तो ये आपका इसमें आ जाएगा। और क्या देखते हैं यहाँ पे हमने क्या है, अवसंरचना निर्माण पे हमने देखा, उधारी अगर लौटा रही है तो उसकी क्या है, देयता कम होगी और संपत्ति का निर्माण होगा। और यहाँ पे नई मशीनें खरीदना, ये टर्म कुछ गलत यूज हो गया, मैं इसको देख लूँगा एक एक बार। तो ये सारी चीज़ें आपकी इसमें होती हैं। अब तो ये ये सारा आज के हमने पढ़ा, आज हमने क्या पढ़ा ये मैं आपको दिखा देता हूँ, ये सारी चीज़ें हमने आज पढ़ी हैं। और अगर फिर भी आपको समझ नहीं आया तो आप लोग कमेंट करना, मैं आगे क्लास में इसको लेके आऊँगा और समझाता हुआ चलूँगा। तो ये सारी चीज़ें मैंने आपको समझाई हैं, एक बार अपने स्तर पे इसको दोबारा देखना, बहुत अच्छे से समझ में आएगा और समझने की कोशिश भी करना तो समझ आ जाएगा। और कल की क्लास में हम क्या पढ़ेंगे, ये बजट वाला सेक्शन पढ़ेंगे, बजट क्या होता है, बजट कैसे बनता है, बजट का इतिहास देखेंगे, बजट का सारा कुछ समझेंगे। तो आप कल की क्लास के लिए वेट कीजिए। और ये हमारा क्या है चैनल है Mahan Sir, इसको सब्सक्राइब कर लें। पीडीएफ, फ्री पीडीएफ के लिए भी आप ये टेलीग्राम चैनल यानी कि Mahan Sir के नाम से आपको मिल जाएगा टेलीग्राम चैनल हमारा, या डिस्क्रिप्शन वगैरह में जाना तो लिंक वगैरह मिल जाते हैं, वहाँ से आप ज्वाइन कर लेना, आ, आपको मिल जाएगा। तो ये तो क्लासें आप ज़रूर देखिए, ये जो हमारी चल रही हैं तो ये आप ज़रूर देखिएगा। तो फिर मिलते हैं दोस्तों नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।